बुधवार के दिन जब अष्टमी पड़ती है ना तो गुरुजी प्रदीप मिश्रा जी का एक श्रेष्ठ उपाय किया जाता है, जो कि उन्होंने पिछली कथा में बताया, जो कि गुड़ के टुकड़े का और हरे मूंग का है। हरा मूंग बुध ग्रह से संबंध रखता है और ऐसी मान्यता है, गुरुजी कहते हैं, दवाई खाकर अगर आपके दिन की शुरुआत होती है ना तो थोड़ा सा ये हरे मूंग का जो उपाय वीडियो में करके दिखाऊँगी ना, आपके भाग्य की रेखाओं को प्रबल कर सकता है। अगर आपने यह उपाय किया है तो दोबारा एक बार विश्वास से कीजिएगा, गलती करने से बचे। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। जैसा कि आप सभी जानते हैं, बुधवार की अष्टमी जीवन में अपने आप में भाग्य को परिवर्तन करने के लिए मानी गई है, रोग, कष्ट, संकट, पीड़ा का निदान करने के लिए जानी गई है। आप सभी को कैसे उपाय करना है ध्यान से सुनिए। सबसे पहले आप सभी को बतलाते हुए चलूं कि आप सभी को यह उपाय हर एक कार्य की सिद्धि, जैसे आप मनचाहा विवाह करना चाहते हैं, आपके बच्चों में जो है मांगलिक दोष है, विवाह का कहीं ना कहीं बात अटक रही है, बिल्कुल परेशानी इस तरह की है कि बात बनते बनते रह जाती है, संतान उत्पत्ति में किसी की दिक्कत है, पति बच्चों का व्यापार नहीं चलता या दुर्घटनाग्रस्त ज़्यादा होते हैं, भारी से भारी कैंसर तक की जो है बीमारी, छोटी मोटी बीमारियाँ तो होनी ही है, उनका तो समाधान हर स्वरूप में होगा। साथ के साथ बच्चे क्रोधी है, दुर्व्यसन है, पति बच्चे आपके कहे अनुसार नहीं चलते, या छोटे बच्चों से लेकर बड़े बूढ़े व्यक्तियों पर यह उपाय प्रतियोगी परीक्षा में सफलता के लिए, धन प्राप्ति के लिए भी किया जा सकता है। अष्टमी तिथि आप जानते होंगे सभी तिथियों में श्रेष्ठ है और वह बुधवार के दिन साल में एक दो बार ही हमें मिलती है। तो ऐसी स्थिति में आप सभी को आवश्यक रूप से बुधवार की अष्टमी का भरपूर लाभ प्राप्त करना है और यह श्रेष्ठ उपाय करने के लिए तत्पर होना है। कैसे करना है ध्यान से सुनिए। सबसे पहले यह भी बताते हुए चलूं कि आप इस उपाय को पूरे दिन भर में कर सकते हैं, कोई खास नियम विधान की आवश्यकता नहीं है। अब आप सभी बुधवार का दिन है तो हरे रंग के कपड़ों का चयन करें तो अत्यधिक इसे शुभ माना जाएगा, श्रेष्ठ माना जाएगा और गणेश जी महाराज का दिन होता है तो यह अत्यधिक शुभ है। साथ ही गुरुजी ने आज यह भी एक विशेष स्वरूप में कहा है कि हर एक समस्या का हल एक लोटा जल, तो इस बात की कोशिश करें कि आप एक जल का लोटा अपने साथ लेकर जाएं शिव मंदिर में, जो कि आपको समर्पित हर करना है हर स्वरूप में। अगर आपने सुबह जल समर्पित कर दिया है, मेरा वीडियो आपको यह बाद में प्राप्त होता है तो आप सभी बाद में भी इस उपाय को कर सकते हैं। जल इत्यादि सुबह ही चढ़ा दीजिए। अब आपको कैसे करना है सुनिए ध्यान से। इसमें आपको नई कटोरी लेने की भी आवश्यकता नहीं है, कटोरी की आवश्यकता पड़ेगी और आपके पास कटोरी नहीं है तो आप पुरानी कटोरी भी प्रयोग में ले सकते हैं। कटोरी स्टील की होनी चाहिए, छोटे से स्वरूप में होनी चाहिए, ज़्यादा बड़ी नहीं लेनी है। प्लास्टिक का प्रयोग नहीं करना है, इस बात का भी ध्यान रखें, हमेशा यह सही नहीं माना जाता। स्टील की नहीं होती है तो मिट्टी की ही एक कटोरी ले लीजिए, परंतु आपको लेनी है कटोरी। ठीक है जी, यह बात हो गई। अब प्रश्न आते हैं कि दीदी मैंने यह वीडियो बहुत पहले बनाया था कि हमारे पास नई कटोरी, तो आपको पहले ही बता दूं कि पुरानी कटोरी भी आप प्रयोग में ले सकते हैं। अब आप सभी को लेने हैं हरे मूंग। हरे मूंग आप ज़्यादा कम जितना भी लें, कोई आवश्यक नहीं है कि आप पूरा भर दीजिए। देखिए सभी की स्थिति ऐसी नहीं होती है, आप सभी जानते होंगे सभी के पास इतनी महँगाई में इतनी अधिक दाल की संख्या भी नहीं होती। देखिए, सब एक जैसे संसार में व्यक्ति नहीं है, सभी की परिस्थिति अलग है। तो आपको इस कटोरी में हरे मूंग रख लेने हैं। हरे मूंग रखने के बाद आपको इसमें रखने हैं पाँच बेलपत्र। अब बेलपत्र नई नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, पुरानी बेलपत्र भी जो शिव पर चढ़ी हुई है, परंतु ध्यान रहे कटी फटी टूटी फूटी न हो, बिल्कुल साफ सुथरी अवस्था में हरी मूंग होनी चाहिए। वही हरा मूंग आपको लेना है और उस बेलपत्र के ऊपर रख देना है। मतलब उस जो कटोरी में हरा मूंग रख रखा है ना सबसे पहले उसके ऊपर बेलपत्र रखना है। बेलपत्र कितनी की संख्या में रखनी है? पंच बेल रखनी है, अर्थात पाँच बेल रखने हैं। गुरु जी की हर एक बात के पीछे कोई ना कोई रहस्य कारण छुपा है। तो पाँच बेलपत्र आप नई भी तोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। आप अगर नई नहीं ला सकते हैं तो शिव पर चढ़ी हुई निर्माल्य भी आप काम में ले सकते हैं। आप चाहें तो बेलपत्र सुसज्जित कर सकते हैं, नहीं तो धोकर किसी भी स्वरूप में साफ सुथरी बेलपत्र उसमें रख लीजिए। रख लिया। इसके बाद आप सभी को उसमें रखना है गुड़ का टुकड़ा। गुड़ का टुकड़ा आप सभी जो है एक भी रख सकते हैं, दो भी, चार भी, बस एक गुड़ का टुकड़ा गुरुजी ने कहा है, रख लिया। उसके पश्चात आप सभी को जो है कोई भी व्यक्ति, जैसे बड़े बूढ़े, बच्चे और स्त्री पुरुष, सभी के ऊपर उनका नाम गोत्र स्मरण करना है। और आज की तिथि, जैसे अष्टमी तिथि बुधवार है तो अष्टमी तिथि है, आज बुधवार है, मेरे बच्चे का यह नाम है, मेरे बच्चे का यह गोत्र है, या अपने पति के लिए कर रहे हैं तो उनका नाम गोत्र बोल दीजिए। उसके बाद आपको जो है उस व्यक्ति के ऊपर से कितनी बार उतारा कर लेना है, 21 बार उतारा कर लेना है। उस व्यक्ति के ऊपर 21 बार आपको उतारा कर लेना है। उतारा आप चाहें उल्टी दिशा में, जैसे एंटी क्लॉक हम सभी उतारा करते हैं उस तरह से कर सकते हैं। पूरा गिनते जाना है और एक व्यक्ति के लिए एक कटोरी का प्रयोग होगा। कई बार यह भी आपके प्रश्न आते हैं कि दीदी एक कटोरी कैसे क्या हम सभी के परिवार के सदस्यों के ऊपर उतारा कर ले, यह करना सही नहीं होगा। सुनिए ध्यान से देखिए, सभी की नवग्रहों की दशा अलग है, बुध ग्रह की दशा अलग है, रोग संकट कष्ट अलग है। तो चार व्यक्तियों के लिए कर रहे हैं तो चार कटोरी लीजिएगा, दो के लिए कर रहे हैं तो दो कटोरी, और सामग्री वही रहेगी। एक व्यक्ति के लिए एक ही कटोरी का प्रयोग करें, ऐसा सही नहीं है। कहीं एक उपाय करने के चक्कर में आप जो है पूरा ही फल नष्ट कर दें, ऐसा सही नहीं है। एक व्यक्ति के ऊपर एक ही कटोरी से उतारा कर लिया जाएगा। अब आप सभी को तत्काल ही इस कटोरी को ले जाकर, अब यह नहीं कि इस कटोरी को उतारा कर लिया और घर के अंदर ही रख दिया, जब मन पड़ेगा तब शिव मंदिर जाऊंगी या गणेश जी के मंदिर जाऊंगी तो वहां रख कर आ जाऊंगी, ऐसा नहीं करना है। आपको उसी समय देखिए उतारा किया है, यह दान है, इसको घर के अंदर नहीं रखा जाता। तो इस बात का ध्यान रखकर आप सभी को इसे तुरंत के तुरंत ले जाकर शिव मंदिर में जहाँ पर गणेश जी विराजमान है, अब यह भी गलती नहीं करनी है कि वहाँ पंडित जी बैठे होंगे तो उनके हाथ में दे दें।
ऐसा नहीं करना है। नहीं जो है आप सभी को शिवलिंग पर चढ़ानी है, नहीं गणेश जी पर चढ़ानी है। आपको इसे सीधे हाथ में रख लेना है, अपने सीधे हाथ में रख लेना है और कोई दीपक वगैरह ये सब चीज़ें अपनी इच्छा शक्ति सामर्थ्य अनुसार है, आप करना चाहें करें, बहुत बढ़िया है। नहीं तो अपने दाहिने हाथ में यह हरे मूंग की कटोरी ले लीजिए और इसे ले जाकर आप जो है गणेश जी महाराज के मंदिर में चले जाएँ। मंदिर हो या शिवलिंग के साथ ही गणेश जी विराजमान हो, वहाँ पर आप चले जाएँ, परंतु मूर्ति स्वरूप में विराजमान होने चाहिए। अब वो गणेश जी महाराज के भी आपको दाहिने हाथ की तरफ इसे रखकर कटोरी सहित ही छोड़कर आ जाना है। अब आप कहेंगे कि दीदी इसे तो कोई भी उठा ले जाएगा, आपका काम है कर्म करना, इससे आगे बाबा की इच्छा है कि आपके स्वरूप में वह इसे जिस व्यक्ति तक पहुंचाना चाहते हैं आपके दान को, उस व्यक्ति के स्वरूप में उस व्यक्ति तक उसे पहुंचा देंगे, तो आपको चिंता करने की इसमें आवश्यकता नहीं है। आप गणेश जी के दाहिने हाथ की तरफ कटोरी में रखी हुई पांच बेलपत्र, गुड़ का टुकड़ा रखकर छोड़कर आ जाइए। अपनी दुपट्टा या जो सर पर चुन्नी रख के गए हैं या साधारण सरल तरीके से गणेश जी को प्रणाम करें, शिव परिवार को प्रणाम करें। इच्छा शक्ति आपकी है, दीपक का दान या आपकी इच्छा जो है जैसा करना चाहते हैं वह करें। वैशाख महीना है, हरा मूंग का दान करना, आप कहेंगे कि यह उपाय कैसा है, रोज ही उपाय बताते हैं, परंतु यह दान भी सबसे बड़ा कहा जाएगा क्योंकि बुध ग्रह से जुड़ा हुआ है। तो अगर आप सभी चाहते हैं कि आपके बच्चे प्रतियोगी परीक्षा, ट्रांसफ़र में उन्नति करें, उनके मनचाहे विवाह हो, उन्हें हर कार्य में सिद्धि प्राप्त हो, या आपके पति पर भी यही बात लागू होती है या स्वयं आपके ऊपर भी, तो आपको बुध ग्रह से जुड़ा हुआ यह सबसे बड़ा दान कर कर देखना है। आपके जीवन में हर तरफ की बाधा मिट जाएगी, हर तरह की परेशानी स्वतः ही खत्म हो जाएगी। इस तरह से मैंने छोटी-छोटी बातों को विस्तृत रूप से आपको बताया है। फिर भी कोई प्रश्न रह जाए ना तो पूछ लीजिएगा, आपका अपना चैनल है, गलती करने से बचें। साल में एक या दो बार ही ऐसा मौका आता है कि बुधवार की अष्टमी हो, तो आपको करना है। हर हर महादेव।